हेलो दोस्तो नमस्कार होमेपेटिक टेच पर आपका स्वागत है दोस्तो मैं तो बहुत अच्छा हूँ उमीद करता हूँ कि आप लोग भी बहुत अच्छे होंगे दोस्तो आज हम जिस मेडिसीन के बारें बात करने वाले हैं उस मेडिसीन का नाम है कैस्टर ओयल दोस्तो आज हम लोग इस मेडिसीन के बारें पूरी जनकारी लेंगे कि ये मेडिसीन किस चीज से बनता है या फिर ये किस किस रोग या फिर किस किस बीमारी में काम आता है या फिर इसे खाने के क्या क्या तरीके होते हैं दोस्तो आज हम लोग इस मेडिसिन के बारें पूरी जानकारी लेंगे लेकिन उससे पहले दोस्तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल एकन को दबाना ना भूले क्योंकि आगे आने वाला अपडेट्स आपको मिलते रहे तो दोस्तो आप वीडियो के पूरा देखते रहें आपको इस मेडिसिन के बारें पूरी जानकारी मिल जाएगी दोस्तो आज हम जिस मेडिसिन यान के जिस औसधी के बारें बात कर रहे हैं उसका नाम है कैस्टर ओयल कड़ी से कड़ी कब जियोत को दूर करने के लिए रोज रात में एक औस पानी के साथ कैस्टर ओयल पाच बुन मिलाकर पिलाना चाहिए सुबह को भी इसी परकार एक खुराक देनी चाहिए जब पेखाना साफ होने लगे तब सिर्फ रात में ही एक खुराक देनी चाहिए जैसे जैसे बिसेश लाब होता जाए वैसे वैसे दवा की मातरा कम करते जाना चाहिए यहां तक कि रोज रात में सिर्फ एक बुन्द की मातरा में दवा का परियोग करते रहने से पुरानी से पुरानी कोश्ट बंधता की सिकायत दूर हो जाती है यह डॉक्टर सीता रामदास के अनुसार और आधार पर प्रमानित हो चुका है बच्चों के आमासे या रक्तमासे में एक अनुस्पानी के साथ एक बुंद कैस्टर ओयल प्रती चार घंटे पर चार खुराक दिजिए इससे सभी आव, खुन या मल साफ हो जाएगा इसके बाद इगल मारमेलस पांच बुंद की मात्रा में सेवन करने से बच्चों का पुराना से पुराना आमासे आरोग हो जाता है यह डॉक्टर यदुवीर सिन्हा के परियोग पर साबित हुआ था सक्ति मुल रूप से रेणी का तेल उमीद करता हूँ दोस्तों आप यह वीडियो अच्छे से और ध्यान से देखे होंगे यानि कि आपको इस मेडिसिन के बारे पूरी जनकारी मिल गई होगी दोस्तों आपको तो मालूम हो ही गया होगा कि यह मेडिसिन किस चीज से बनता है लेकिन अगर उसके बारे में अगर आप डिटेल में जानना चाहते हैं तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है आप वहां से देख सकते हैं और इसी के साथ साथ आप इस मेड को लाइक ज़रूरी किजीएगा और विडियो को सेयर करना ना भूले कि जितने लोगम पाज जाएगा पाइगे और शबसेजरुरा बार दोस्तों अगर और आप इसके अलावा और भी कई मेडिसिन के बारे में जानकारी लेनी है तो मैंने उसको भी डिस्क्रिप्शन में दे दिया है आप वहां से देख सकते हैं तो दोस्तों आज के लिए इतना ही अगली वर फिर आऊंगा तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए हैं आज डे